गुट मॉर्निंग, I love you, how are you, कैसे हैं, अच्छे हो, केम छे, है ना, हम भाशा पढ़ रहे हैं भाशा के बारे में, तो सबकी अलग-अलग भाशा हैं हैं, कोई हिंदी है, कोई गुजराती है, कोई मराथी है, है ना, बोली भी अलग-अलग होती है, कोई माल भी बोलता है, को बेटा हमने पिछली क्लास में, ग्रामर पढ़ रहे हैं अभी, दो चेप्टर हो चुके हैं, आज हम तीसरा चेप्टर पढ़ेंगे, है ना, शुरू करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, दो मिनिट के लिए भगवाल को याद करके धन्यवाद देते, सब अपनी आखे बन क करें हाथ चोड़ें, और मेरे साथ दोर आएंगे, है ना, तो मेव माता, चपिता, तो मेव, तो मेव बन्धूश, चसका, तो मेव, तो मेव माता चपिता तो मेव, तो मेव बन्धूश, चसका, तो मेव, तो मेव विद्या चद्रविनं तो मेव, तो मेव सर्वं ममदेव देव आप लोग हमेशा मेरे साथ दोरा हैं इसलिए में आपको दीरे दीरे बोलती है तो हम हमेशा एक नया श्लोग नया मंत्र कुछ भी हमारी क्लास में शुरुआत में करेंगे और यह सब यह आपको अच्छे से याद करना है अब क्लास के शुरुआत में मैं आपको, एक story में ने सुनाई थी है ना, तो story के answer मुझे दो-तीन बच्चों ने दिये है, जैसे अध्या ने दिया था, अध्या मित्तल ने, तो उसने जो answer दिया था, कि किस की होगी? लड़की की शादी किस के साथ होगी? एक बच्चे ने दिया है मुझे रिशित रिशित ने सही आंसर दिया और अध्या दुर्वे ने भी आंसर सही दिया कि लड़की की शादी बहाद्दूर के साथ होगी देखो ग्यान कुछ काम नहीं आया है न वो उड़ा के जरूर ले गया लेकिन उसको लड़की को वहाँ से बचा के को लाया था बहाद्दूर लाया था तो लड़की की शादी किस से होगी बहाद्दूर से जिन बच्चों ने कोशिश किये जैसे आध्या दोनों आध्या ने मुझे सही आंसर बताया रिशित ने भी और कुछ बच्चों ने नहीं दिया तो कोई बात नहीं उन्होंने सोचा जरूर होगा लेकिन हम लोग क्या करते हैं सोच लेते हैं उत्तर भी सही होता है कुछ बच्चे क्लास में भी संकोच करते हैं बोलने में तो हमें संकोच नहीं करना है देखो या तो सही होगा या गलत होगा है ना लेकिन हमने सोचा तो सही तो आध्या दोनों आध्या इनके लिए क्या है क्लैपिंग करेंगे अब मेरे पास शूरूत लेख शूरूत लेख जो कि मैंने बोला था आपको क्या करना है बोल बोल के लिखना है तो कुछ वीडियो आये हैं जिनके नाम में बोल रहे हैं और बाइचंस किसी का नाम छूड़ जाता तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि मैं हमारा नाम क्यों नहीं बोला मेरे पास बहुत लंबी लिस्ट होती वाटसप पे बहुत सारे बच्चों के नाम हो गए हैं वैसे तो जैसे आता है मैं तुरंत लिख लेती हूँ पर कभी-कभी देख के चुक हो जाती है है ना जैसे नीरा नीरा ने क्या बनाया था फास्ट रेट बाक्स बनाया और उसने भी शुरूत लेक़् मुझे बोल-बोल के लिख के बताए है नीरा फिर आद्या मित्तल वेदर्श है ना चीजेन सानिद्य वीवान इन सब के लिए है ना बढ़िया क्लेपिंग है मेरी तरफ से सारे बच्चे क्लेप करें इनके लिए और ये लिस्ट मेरी बढ़नी चाहिए ये वो छोटी लिस्ट है मेरे पास अभी है ना ये नामों की लिस्ट पूरी लंबी हो जानी जाहिए मुझे नाम लेने में पूरा एक 30 मिनिट मेरा इसी में हो जाए ऐसा होना चाहिए तो सारे बच्चे अब मुझे अपना वर्क, होमवर्क करके बताएंगे है ने चलो अब हमारे पार्ट दो तक हो चुका है ग्रामर में पार्ट दो के हमने प्रेशन उत्तर भी लिख लिए अब हम आएंगे सभी लोग अपनी ग्रामर की पुस्तक निकालने हैं क्योंकि बिना पुस्तक के कभी भी पढ़ाई नहीं की जाती है हमेशा पुस्तक, पैंसिल, शॉप करके बैठना है इरेजर, सब साथ में लेके बैठना है अब आज हम पढ़ेंगे पार्ट तीन, शब्द और वाद की है न? हमारा पार्ट तीन क्या है? है शब्द और वाद के शब्द, शब्द कैसे बनता है? मैंने आपको बताया है वर्णों के में इसे हैं ना? वर्ण, वर्ण आपको बताया क्या होता है? अ-म-र जब हम वर्णों को जोड़ देते हैं है ना? जिसका कुछ अर्थ निकलता है कभी-कभी क्या होता है? बिना अर्थ के भी होते हैं अ-र-ग तो जिसका कोई अर्थ नहीं निकलता है है ना? हमेशा शब्द का अर्थ होता है अर्थ मेंज उसका कोई भी अर्थ होना, जिसे अमर एक नाम है, है ना घर, जहां हम रहते हैं, तो जब वर्लों को जोड़ते हैं, तो क्या बनता है शब्द, और शब्द से जुड़कर, शब्द जैसे मैंने लिखा, अमर, घर, चर्द, तो जब शब्द मिल करके, वर्लों मिल के शब्द बनाते हैं, और शब्दों से क्या बनता है, वाग कियो, तो यह चिल्द आप लोगों ने क्लास फर्स्ट में सीखी थी, लेकिन आप इसका, इसे अपने व्याकरण के रूप में नहीं पढ़ाता, जब आप छोटे हैं, और य यहीं से आप लोग हिंदी बोलना पढ़ना सीखते हो, हमने आपको पहले वर्ण सीखा है, दो मातरा के वर्ण, तीन मातरा के, फिर उनसे हमने शब्द बनाना सीखा है, है न, फिर आ की मातरा, ओ की मातरा, छोटी, बड़ी, सारी मातरा हैं सीखी, फिर आपने क्या करना सीख कब हिंडी को पढ़ना सिखा तो शब्द कैसे बनते हैं? बर्णों के मेल से और वागती कैसे बनते हैं? शब्दों के मेल से तो अब हम इसे पुस्तक की भाशा में पढ़ेंगे सभी अपनी पुस्तक सामने रखेंगे मैम के साथ दोहराएंगे शब्द स्वर तथा वेंजनों के मैंसे बनते हैं है ना स्वर मींस आप समझते हो सारी मात्रा है जो क्या है स्वर है औ से लेके आओ तक आपने बढ़े हैं ना स्वर ओ, आ, ए, ई, उ, उ, ए, आ, ओ, आओ ये क्या है आपके स्वर अब स्वर्ट के बाद हम पढ़ेंगे वेंजन वेंजन क्या है आपके कर से लेके आपने जोग तक पढ़ा है वो क्या है वेंजन तो स्वर और वेंजन के मैल से क्या बनता है शब्द बनता है और ट्रत्येक शब्द, ट्रत्येक वाक्य का कोई ने कोई अर्थ जरूर होता है जैसे हमने व्यंजन ले लिया रा, स्वारी र व्यंजन लिया इसमें हमने आसवर जोड़ा, है ना रा, म, और हर व्यंजन में अ अ का उच्छारण हर व्यंजन में है क, ख, ग, ग तो आपको अंत में अ की दोनी स्वतप ही सुनाई देगी तो रा, म, तो यह हमारा शब्द बन गया, रा देखिए, स्वर और व्यंजन, दोनों के मेंसर क्या बन गया है शब्द बना है, है ना और शब्द से क्या बनता है वाक्य बनता है तो इस तरब हमने स्वर और बेंजन हमेशा शब्द जब भी बनेगा स्वर और बेंजन के किस से बनेगा मैल से बनेगा मैल मेंस दोनों को मिलाने से प्लस करने से मैस में करते हो ना प्लस वैसे ही इसमें भी प्लस होता है, जोड होता है तो र, आ, म, राम इसी प्रकार उस तक में आपको और भी उधारेण दे रखे है जितना ध्यान से सुनोगे, समझोगे ग्रामर उतनी अच्छ से समझ में आएगी विद्याले, आपको चित्र भी दिये हुए हैं घर, लड़का, मंदीर, शलगम, आदी कोई भी शब्द हो सकता है ना ये पुस्तक भी हो सकती है, ये रुमाल भी हो सकता है ये कंगन हो सकते है, मैम किमाला हो सकती है, सारी हो सकती है घरी हो सकती है, पंखक, जो भी शब्द आप ले सकते हो, वो हो सकता है लेकिन क्या होना चाहिए उसका अर्थ अवश्य होना चाहिए उपर चित्रों की सहायता से हमने देखा कि प्रत्यक शब्द कई वर्णों से मिलके बना है और सबका कोई ने कोई अर्थ जरूर है अब शब्द, शब्द की परिभाशा दो या दो से अधीक, सभी दोहराएंगे मैम के साथ दो या दो से अधीक, वर्णों के मिलने से जब कोई सार्थक अर्थ निकलता है तो ऐसे वर्णों के मैल को शब्द कहते हैं सार्थक, सा अर्थ, जिसके साथ अर्थ निकलता है कुछ क्या होते हैं, निरर्थक होते हैं, कुछ सार्थक होते हैं, अब इसके बारे में हम पढ़ेंगे, शब्द के दो भेद होते हैं शब्द के क्या होते हैं, दो भेद होते हैं, शब्द के भेद, कितने होते हैं, दो एक होता है सार्थक शाब्त और दूसरा होता है निरर्थक तो सार्थक, सार्थक वह होता है जिसका कोई ने कोई अर्थक हमेशा होता है जैसे इसके उधारण हम ले सकते हैं इसमें दिया है पानी, कपड़ा, मकान है ना कुछ भी ले सकते हो लेकिन दिरर्थक नीर अर्थ जिसका कोई अर्थ नहीं होता है है ना Meaningful, Meaningless आप पढ़ते हो ना इंग्लिश में तो आप बोलते हो ना गाय वाय आई थी, खाना वाना खाया, रोटी ओटी नहीं चाहिए, चाय वाय पीली क्या तो वान, इसके साथ जो आपने जोड़े हैं मन से शब्द हम बना देते हैं उसका कोई मिनिंग होता है क्या, गाय वाय, वाय का कोई मिनिंग नहीं होता है रोटी, ओटी, ओटी का कोई मतलब नहीं होता है ना, खाना वाना तो ये हमारी क्या होता है? हम भाशा में उसे शामिल कर लेते हैं लेकिन उसका कोई अर्थ नहीं होता है लेकिन फिर भी हम उसका क्या करते हैं? प्रयोग करते हैं लेकिन वो क्या होते हैं? नीर अर्थक है ना? Meaningless जिसको आप बोलते हो ना? तो चाय वाई अब चाय का तो मिनिंग होता है लेकिन वाई का मुख भी मिनिंग होता है? नहीं बहुत से बच्चों की यह आदत होती कुछ भी उटपडांग शब्द भी बोलते रहते हैं ना? कुछ क्या बोलते हैं? मैं मेको नहीं जाना है नी, नी जाना है नहीं जाना है कई नहीं जाना है कहीं नहीं जाना है तो आपने दिखा ना? चाय वाई खाना वाणा तो यह जो वाणा वाई ऐसे कई शब्द हैं जिसका आप रयोग करते हो तो इनका कोई अर्थ नहीं होता है इसलिए इने नीरर्थक शब्द कहते हैं तो हमने पढ़ा कि शब्द क्या है और शब्द के कितने भेद होते हैं शब्द दो या दो से अधिक वर्डों के मिलने से जब कोई सार्थक अर्थ जम निकलता है तो वो शब्द कहलाता है लेकिन ये दो इसके दो बेदे एक होता है साहता इतनी रथा जिसका कोई अर्थ होता है और जिसका कोई अर्थ नहीं होता है अब इसके बाद हम पढ़ेंगे वागें बहुत सरण है ये छीजें बस घिहान देंकर सुनना है आपको हम लोग इसे पढ़ते हैं लेकिन हमें इसका grammar के इसका grammar में क्या प्रयोगी grammar में इसे cancel आया जाया यह ने को पता होता है तो इसलिए आपको हम grammar पढ़ाते हैं ताकि आप हिंदी का चारण कर सकें और इसे शुद्धरुप से लिख सकें अब हम पढ़ेंगे वाग के मैंने आपको बताया अभी की वाग के क्या है शब्दों के मैंसे जो बनता है वो वाग के के लाता है जैसे राम घर जा रहा है मैंने खाना खाया अब रोहन चित्र बनाता है आपकी पुस्तक में देखिए क्या दिया है रोहन चित्र बनाता है बच्चे खेल रहे हैं है ना अब शब्दों के व्यवस्ति समुख को वाक्य कहते हैं जिसे पूरी तरह पस्ट हो जाए है ना कभी-कभी क्या होता है कुछ बच्चे शब्द ऐसे बोलते हैं मैं कल गया था बाजा है ना तो उसका क्रम सही नहीं है मैं कल बाजार गया था ये सही वाक्य है तो शब्दों के व्यवस्तित समुख को वाक्य कहते हैं जिससे अर्थ पूरी तरह इसपस्ट हो जाता है जैसे सीता दूद पी रही है है ना तो इसका पूरा क्या हो गया अर्थ निकला व्यवस्तित क्रम में भी है अब वाक्य के दो भागे जैसे शब्द क्या है दो भाग पड़े थे इसे वाक्य के भी क्या होते है दो भाग पहला होता है उद्देश और दूसरा होता है विधे पहला क्या है उद्देश अब उद्देश क्या है? उद्देश क्या है? उद्देश मींस सब्जेक्ट समझते हो? जैसे जिसके बारे में बात कही जाती है वो उद्देश कहलाता है, जैसे गाय दूद देती है द्धोबी कप्डे द्धोता है तो यहां पे गाय क्या है? जिसके बारे में बात हो रही है जिसके बारे में बात हो रही है? जैसे आप लोग इंगलीश में पढ़ते हो? सब्जेक्ट है न? हिंदी, इंगलीश, ग्रामर लगभग समान है थोड़ी बहुत नियमों के अंतर है लेकिन देखा जाए तो एक जैसी ही व्याकरण होती है दिकतर सभी विशेयों में अब हम पढ़ेंगे विधेय अब विधेय मतलब प्रेडिकेट वो देश्य के विशेय में जो कुछ कहा है उसे विधेय करते है जिसे गाय दूर देती है तो गाय क्या दे रही है? दूर दे सभीव देती है तो यह पूरा वाकी क्या हो गया है हमारा विधेय दूर दोभी कपड़े धोता है तो दोभी क्या करना है कपड़े धोदा है जिसे आप क्या बोलते हो प्रेडिकेट है ना यह हमारा सबसे यह होना है ना आप पढ़ते रहें अगर आप इंग्लीश में भी ग्रामर पढ़ते जा रहे हैं तो आप देखेंगे कि दोनों में बहुत जाता ही समानताय होती है अब हम पढ़ेंगे उद्देश और उनके विद्धे जाटेंगे है तो हमने देखा बात के जो प्रेकार के होते हैं एक उद्देश दूसरा होता है विद्धे थोड़ा सा सेकेंड के हिसाब से आपको कठीन लगेगा लेकिन कोई चीज कठीन नहीं है अगर उसे समझा जाता है तो अब हमने देखा नीम दिखी तो धारण दरा विद्देश तथा विद्धे को समझना ताज महल कितना सुन्दर है आपकी पुस्तक में है ध्धान देश से ताज महल कितना सुन्दर है तो ताज महल क्या हो गया उद्देश विधे क्या हो गया उसके जो तारिफ की गई है कि कितना सुन्दर है लक्ष किताब पढ़ रहा है लक्ष कोन है उद्देश सब्जेक्ट है ना क्या कर रहा है वो किताब पढ़ रहा है अब है प्रिया रित्य करती है प्रिया आपका उद्देश हो गया उसका विधे उसका काम क्या है रित्य करती है फिर मेरे पिताजी क्या हो गया है यहाँ पे पेरे पिताजी उद्देश बाजार गए है क्या हुआ है उनका विधे क्या काम कर रहे हैं वो बाजार गए है राम मन लगा कर पढ़ता है राम क्या है उद्देश क्या है विधे में मन लगा कर पढ़ना तो हमने देखा की शब्द क्या है बाकी क्या है आपको मैंने बताया बहर्णों को जोड़के शब्द बनता है शब्दों से वाक्य बनते हैं और स्वर और वेंजन के में से शब्द बनते हैं शब्द के दो भेद होते हैं सार्थक, निरर्थक और वाक्य भी दो प्रकार के होते हैं जिनके दो अंग्य होते हैं उद्देश और विद्य तो आज की क्लास में हमने शब्दों और बाद के पढ़ा इसे आपको अपनी जो बुक दे रखिये इसमें आपको वापस से इसे दोहराना है पढ़ना है देखो बेटा जब तक आप लोग किसी भी चीज का रिविजन है ना प्रेक्टिस नहीं करोगे तब तक कोई चीज आपको समझ में नहीं आएगी जब हम कोई चीज एक बार पढ़ते हैं सौरी तो वो हमें एकदम से समझ नहीं आती है जब उसे हम बार बार समझते हैं आपको मैंने बताया ना कि आपको सुनाई थी ना वरदराज की कहानी कि कैसे उसने बार बार अभ्यास करके संस्क्रीत का बहुत बड़ा ज्याता बन गया था सुनाई थी ना इस स्टोरी याद है आप लोगों को इस स्टोरी में इसलिए सुनाती है आपको कि आप उसे सुने, समझे और अपने जीवन में उसे ग्रहण करे उन बातों को सीखे तो मैं हम आपको बार बार समझाती है कि आप जैसे गेम सला ना सीखते हो कोई सिखा रहा आपको मोबाइल में होटे बक्चे चलाता है ना नहीं बोलना कि हम नहीं चलाते में मुझे सब पता है कि कोन कितनी देर मोबाईल चला रहा है और बहुत गलत बात है है ना आप तो आप पता चल रहा है कि मोबाईल का क्या महत्व है है ना जब आप पढ़ाई कर रहे हो कितना उपयोगी होगे आज हमारे लिए mobile तो हमें हमेशा उन चीजों की जो जिससे हमें सही ग्यान मिले सही नालेज मिले हमारे knowledge के लिए है mobile हमारे ग्यान बढ़ाने के लिए न कि हमें game खेलना चाहिए है ना game खेलो तो उसका भी एक time बनाओ आपकी दिन भर में 10 मिनिट 15 मिनिट खेल लिया आप तो जब free weight mobile खेलते रहते हो और बच्चे क्या कर रहे है physical game बिल्कुल नहीं physical means शारी रिख जब तो आप हमने पढ़ा था ना व्यायाम वाला part की नन्नी की डायरी में sorry third में है वो नन्नी की डायरी उसमें व्यायाम करती है उसका दिन शुरू कैसे व्यायाम से होता है तो वो भी आपके बरावर की बच्ची है व्यायाम मिन्स ऐसा नहीं की सुबह से योग कर रहे हो है ना आप पांच मिनिट सुबह से meditation कर सकते हो cycling चला सकते हो मास्क बांद के बाहर इतना तो घूमी सकते हम ये नहीं बोल रहे हैं कि खुब बच्चों के साथ खेलो कुदो लेकिन cycling करो रसी कुदो तो आपकी height बढ़ेगी health बढ़ेगी है ना आप लोग अभी से बोलते हैं ममा पेट दुख रहा है सिर दुख रहा है तो इतने चोटे बच्चों को तो ये चीज़ा होना ही नहीं चाहिए है ना जोटे बच्चों को ये चीजों की तो फिलिंग ही नहीं आने चीकि पैट कैसे दुखता है सीर कैसे दुखता है पैर दुखना तो होना ही नहीं चाहिए इतनी एनर्जी होना चाहिए कि खुब खेले देखो हर चीज का टाइम टेबल बना लो पढ़ने का, खेलने का, सोने का, है ना खाने का, टीबी देखने का, मोबाइल चलाने का अगर आप टाइम टेबल से काम करोगे तो आपको कोई भी कुछ नहीं बोलेगा लेकिन आप दिन भर खेलोगे तो भी अच्छी बात नहीं है कुछ बच्चे दिन भर पड़ते हैं पड़ते हैं कुछ बच्चे आपके बराबर तो नहीं बड़े बच्चे लेकिन वो भी अच्छी बात नहीं है कम से कम एक घंटा हमारी शरीर के लिए देना चीए मिस हमारी बॉड़ी को भी exercise जितनी करेंगे उतनी हमारी बाड़ी खुलेगी हमारा माइंड खुलेगा है ना हमारी जो नसे होती है उसमें blood circulation अच्छा होगा तो ही हमारा दिमाग भी अच्छा चलेगा अच्छे से भूक लगेगी अच्छे height health बढ़ेगी तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आपको आगे जाके है ना टेंथ में जाके अच्छे नमबर लाना है तो अभी से पढ़ना पढ़ता है बिटा ऐसा नहीं कि जब जाएंगे तब कर लेंगे ये जो चीज़े आप पढ़ते जा रहे हो ये ही नावलेज आपको आगे काम आएगा है ना जब आप साईकल सीखते हो तो वो आपको टूबिलर चलाने में काम देती है टूबिलर मिस इसको टी है ना तो ज्ञान क्या होता है एक से एक रिलेटेड होता है तो इसी तरह वन का पढ़ा हुआ अभी टू में काम आ रहा है जो हमने अनाराम पढ़े थे यही काम आएगा तो अगर अभी अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो आपको आगे कुछ समझ में नहीं आएगा तो सभी बच्चे जो भी मेम पढ़ाती है पूरे पार्ड को बहुत ध्यान से समझना है रिडिंग करना है बार-बार अगर मेम का तो वीडियो आपके पास से हो गया है क्लास में तो आपको यह सुईधा नहीं थी आप तो और देखो फायदा कि इतना अच्छा हो गया तो आप उस वीडियो को आपने को जब समझ में नहीं आ रहा सून सकते हैं है ना समझ सकते हैं तो आप जितना समझने की जितना बार-बार प्रैक्टिस करोगे अभ्यास है ना समझाया था ना कि करत-करत अभ्यास के जड़ मतों मतलब बार-बार अभ्यास करने से जो जड़ देकती होता ना मुर्ख वो भी बुद्धिमान हो जाता है तो हमको तो भगवान ने बहुत अच्छा बनाया है है ना अच्छी बढ़िया दो आँखे दी है हाथ दिये है पेर दिये है तो हमें क्या करना है खूब बन लगा के पढ़ना है और इस बार हमारे को क्या करना है कि और अच्छा result लाके दिखाना है आपने देखा न 12th में कितने अच्छा result आया हमारे GPS का 10th में तो हम क्यों पीछे रहे हमारे 2 का result है उनसे भी अच्छा आना चाहिए तो सभी parents को भी बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छे से corporate कर रहे हैं मुझे thank you so much जब आप लोग मुझे reply करते हो बहुत अच्छा लगता है कि कितने अच्छे बच्चे काश इनको मैं class में जब पढ़ाती तो मुझे और अच्छी आप लोग उसे पता है मुझे energy मिलती है आप लोग मुझे बहुत energy दे रहे हो तो thank you thank you so much सबको और बहुत अच्छे से मुझे reading writing जब आओगे तो करके दिखाओगे यही मैं चाहती हूँ है ना ओके बाई बाई